जय हिंद। SSC MTS general awareness की क्लासेज में आप सभी साथियों का स्वागत करते हैं। तो फिर से मैं आप लोगों के लिए आज जनरल अवेयरनेस के प्रश्नों को लेकर आए हैं जो SSC MTS के एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। प्रीवियस ईयर के प्रश्न है ये, जितने सारे प्रश्न आज की क्लास में कराने वाले हैं। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा और इसे जितना हो सकेगा आप लोग इसे लाइक कीजिएगा। प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा जो भी आप लोगों के पास ग्रुप होंगे। ओके, तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं फर्स्ट प्रश्न पे। ध्यान से देखिएगा, बहुत बेहतर तरीका से आप लोग को समझाएंगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट के होंगे। यहाँ पे जो फर्स्ट प्रश्न कह रहे हैं कि भारत के संविधान के अनुच्छेद 112, भारत के संविधान के अनुच्छेद 112 के अनुसार वार्षिक केंद्रीय बजट को क्या कहा जाता है। बहुत अच्छा सा प्रश्न है और बहुत सुंदर सा प्रश्न है कि जो आर्टिकल 112 है इसके अनुसार जो वार्षिक केंद्रीय बजट है उसको क्या कहा जाता है। तो यहाँ पे देखेंगे जो ऑप्शन जो डी है ये बिल्कुल करेक्ट होगा, वार्षिक वित्तीय विवरण, वार्षिक वित्तीय विवरण कहा जाता है। ठीक है, अब हम लोग इसको ध्यान से थोड़ा सा समझ लेते हैं। भारत के संविधान के अनुच्छेद 112 के अनुसार वार्षिक केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण कहा जाता है। इसे ध्यान में आप लोग जरूर रखिएगा। इसे केंद्रीय मंत्री वित्त मतलब केंद्रीय जो वित्त मंत्री है इनके द्वारा प्रत्येक एक वर्ष मतलब एक साल में 1 फरवरी को लोकसभा में पेश किया जाता है। ये चीज आप लोगों को पता चल गया कि जो केंद्रीय बजट होता है दोस्तों इसको प्रत्येक वर्ष जो है लोकसभा में जो वित्त मंत्री हैं उनके द्वारा हर मतलब 1 फरवरी को पेश किया जाता है। ये पता चल गया। इसके बाद आगे अगला जो पॉइंट है कि इसमें आगामी वर्ष के दौरान आय व्यय का भी विवरण इसमें रहता है, जिसको क्या कहा जाता है, जिसको बजट कहा जाता है। तो आप लोग को पता चल गया, अभी अभी फिलहाल में बजट को पेश किया गया है, आप लोग को पता तो जरूर होगा। तो वही चीज यहाँ पे इस बात की पुष्टि कर रहा है। समझ में आ गया आप लोगों को। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे। यहाँ पर भी थोड़ा सा देख लीजिएगा, जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है यहाँ पे बन सकता है और बहुत बार प्रश्न भी आया है कि स्वतंत्र भारत का पहला बजट। ये भी प्रश्न आप लोग के दिमाग में आता होगा कि सर जी ये तो आपने बता दिया बजट, ठीक है, बजट जो है वित्त मंत्री के द्वारा पेश किया जाता है, आपने तो बता दिया, लेकिन जो स्वतंत्र भारत का जो पहला बजट है ये किसके द्वारा पेश किया गया था दोस्तों? तो आर के प्रणब मुखर्जी, आर के जो प्रणब चेटी हैं इनके द्वारा किया गया था, आर के प्रणब मुखम चेटी। ठीक है, इनका नाम थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, अटपटा तो नाम है ही लेकिन आप लोग को याद भी रखना बहुत जरूरी है, आर के प्रणब मुखम चेटी। ठीक है, इसे थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा।
इनके द्वारा जो है भारत का पहला बजट पेश किया गया था। सेकेंड देखते हैं प्रश्न, जो यहाँ पे जो दूसरा प्रश्न है, देखिए, पहली इंग्लिश फैक्ट्री हुगली नदी के तट पर डैश में स्थापित किया गया था। मतलब उस सन का ईस्वी का नाम बताना है कि हुगली नदी के तट पर जो पहला इंग्लिश फैक्ट्री था कब स्थापित किया गया था, तो सोलह सौ इक्यावन, इस डेट को जरूर आप लोग ध्यान में रखिएगा। सोलह सौ इक्यावन में जो पहली इंग्लिश फैक्ट्री थी वह हुगली नदी के तट पर उसको स्थापित की गई थी। ठीक है, अब थोड़ा सा हम लोग इसके बारे में देख लेते हैं, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। जो पहली इंग्लिश फैक्ट्री है इसको हुगली नदी के तट पर सोलह सौ इक्यावन में स्थापित किया गया। आगे देखेंगे जो सोलह सौ छियानवे तक, सोलह सौ छियानवे तक कंपनी ने जो कौन सा फैक्ट्री मतलब इंग्लिश फैक्ट्री जो कंपनी है इसके चारों ओर किलाबंदी शुरू किया और जो ईस्ट इंडिया कंपनी है ये सर्वप्रथम भारत के साथ व्यापार स्थापित करने में सोलह सौ आठ में सूरत तट पर पहुंच गया। कौन सा कंपनी? तो जो ईस्ट इंडिया कंपनी है ये। और सोलह सौ तेरह में अपना पहला कारखाना कहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी खोला था? तो सूरत में। समझ में आ गया, सोलह सौ तेरह में आप लोग को पता चल गया। आगे देखेंगे जो प्रश्न हम लोग का थर्ड है, यहाँ पे जो थर्ड प्रश्न है तीसरा कि सल्फर का परमाणु क्रमांक कितना होता है। सल्फर का परमाणु क्रमांक कितना होता है? तो ध्यान में रखिएगा सोलह होता है। कितना होता है? सल्फर का परमाणु क्रमांक सोलह होता है। ठीक है, अब थोड़ा सा हम लोग सल्फर के बारे में समझ लेते हैं। जिस सल्फर या गंधक दोनों एक ही चीज है, ये एक रासायनिक तत्व के रूप में जाने जाते हैं। जिसका प्रतीक की बात करेंगे एस होता है। सल्फर या गंधक का प्रतीक एस होता है। परमाणु क्रमांक सोलह होता है। ये जो है अधातु है। क्या है? सल्फर जो है ये अधातु है। हल्के पीले रंग का ये स्वाद रहित और गंध रहित ठोस पदार्थ है। कौन सा? ये सल्फर है। सल्फर क्या है? यह हल्का पीला रंग का होता है, स्वाद रहित होता है और गंध रहित होता है। यह ठोस पदार्थ है। ठीक है, ये स्वर्ण और प्लेटिनम को छोड़कर शेष तत्वों के तत्वों के साथ संयोग करके अन्य प्रकार के यौगिकों का निर्माण, यौगिकों का भी निर्माण करता है। कौन सा? सल्फर। तो किसको किसको छोड़कर ये प्रश्न में आ सकता है, तो स्वर्ण और प्लेटिनम को छोड़कर। इसे ध्यान में जरूर रखिएगा, ये दोनों जो धातु हैं इसे ध्यान में रखिएगा। स्वर्ण और प्लेटिनम को छोड़कर शेष जो तत्व हैं इनके साथ जो है जो सल्फर है ये संयोग करके अनेक प्रकार के यौगिकों का निर्माण करता है। समझ में आ गया। नेक्स्ट चलते हैं जो चौथा प्रश्न है, देखिएगा यह बहुत सुंदर सा प्रश्न है और इसमें प्रश्न में बहुत सारे विद्यार्थियों को कंफ्यूजन हो जाता है। थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, कुछ नए प्रश्न लगेंगे ये कि जमीन में पानी रिसने की प्रक्रिया डैश कहलाती है। जमीन में पानी रिसने की प्रक्रिया डैश कहलाती है, तो रिक्तीकरण, कटाई, घुसपैठ और रिचार्जिंग।
तो इस ऑप्शन को आप लोग को देखकर कुछ कंफ्यूजन लग रहा होगा कि ये इस ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन ऐसा हो सकता है जो इस प्रश्न का उत्तर हो सकता है। तो देखिए कंफ्यूजन तो जरूर लगेगा, लेकिन हम अगर आप लोग को आंसर बताते हैं घुसपैठ तो कहिएगा ये सर जी कैसे ऑप्शन आप लोग आ, मतलब आपने बता दिया घुसपैठ होगा इसका मतलब थोड़ा सा अजीब टाइप का लगेगा लगेगा ना। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, यही सी ऑप्शन होगा कि जमीन में जो पानी रिसने की जो प्रक्रिया है उसको घुसपैठ कहा जाता है, उसको घुसपैठ कहा जाता है। ठीक है, अब हम लोग थोड़ा सा इसके बारे में समझ लेते हैं कि घुसपैठ होती क्या है। तो जो घुसपैठ है दोस्तों वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से जमीन के सतह का जल जो होता है मिट्टी में प्रवेश करता है। जो जमीन की सतह का जो जल होता है वह कहाँ पे प्रवेश करता है, जमीन के जमीन के सतह मतलब मिट्टी के अंदर प्रवेश करता है। समझ में आ गया। यह शब्द जो है जल विज्ञान या मृदा विज्ञान दोनों में प्रयोग किया जाता है। कौन सा? घुसपैठ का। किसका? घुसपैठ का। यह ग्राउंड जल संरक्षण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जो घुसपैठ है ये ग्राउंड जल संरक्षण में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो ध्यान में रखना होगा ये शब्द जो है घुसपैठ ये जल विज्ञान और मृदा विज्ञान दोनों में प्रयोग किया जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट आते हैं प्रश्न यहाँ पे फाइव देखिए, ये भी अच्छा सा प्रश्न है। जो फाइव प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले यह तर्क दिया था, मतलब तर्क दिया गया था कि उच्च घाटे की स्थिति में लोग अधिक बचत करते हैं, लोग अधिक बचत करते हैं। सुंदर सा प्रश्न है, उच्च घाटे की स्थिति में लोग जो होते हैं अधिक बचत करते हैं, ये सबसे पहले मत जो है, ये तर्क जो है किसके द्वारा दिया गया था। तो चार ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं। ऑप्शन तो देखने के उपरांत आप लोग को पता चल गया होगा, अगर याद होगा तो डेविड रिकॉर्डो सही कीजिएगा। यहाँ पे जो याद होगा तो डेविड रिकॉर्डो को सही कीजिएगा। यही जो व्यक्ति हैं इन्होंने सबसे पहले तर्क के रूप में दिया था कि जो उच्च घाटे की स्थिति होती है वह लोगों को अधिक बचत कराती है। ठीक है, थोड़ा सा हम लोग आगे चलते हैं। प्रश्न सिक्स देखिए ध्यान से। यहाँ पे जो सिक्स प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राजवंश, किस राजवंश के शासनकाल में तैमूर या तैमूर कह सकते हैं, तैमूर या तैमूर या तामरेला ताम तामेर लेन, इसे ध्यान में रखिएगा, तामेर लेन ने तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था। वह कौन सा राजवंश है जो तैमूर या कह सकते हैं तामेर लेन ने तेरह सौ अंठानवे में भारत पर आक्रमण किया था? सुंदर सा प्रश्न है। तो तुगलक वंश आप ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे जो बी ऑप्शन दिया गया है तुगलक वंश, ये बिल्कुल सही होगा, क्योंकि देख सकते हैं खिलजी वंश, गुलाम वंश और सैयद वंश, ये नहीं होगा, तुगलक वंश यहाँ पे सही होगा, बी ऑप्शन सही हो रहा है। अब हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे समझ लेते हैं। जो तुर्क आक्रांत जो तैमूर ने तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में नसरुद्दीन मोहम्मद तुगलक वंश का शासक के समय दिल्ली पर आक्रमण किया था। कौन सा?
दिल नसरुद्दीन महमूद जो था ये तुगलक वंश का शासक था, ठीक है। और तेरह सौ अंठावन में ये दिल्ली, माफ कीजिएगा, तेरह सौ अंठानवे में ये दिल्ली पर आक्रमण किया था नसरुद्दीन मुहम्मद महमूद, ठीक है, नसरुद्दीन महमूद ये तुगलक वंश का शासक था। तैमूर जो था, तैमूर ने दिल्ली को जीतकर, जो तैमूर है ये दिल्ली दिल्ली को जीतकर खिज्र खान को अपना प्रतिनिधि शासक नियुक्त किया था। जो तैमूर है ये दिल्ली को जीत गया था, मतलब उस समय की बात जब हो रही है कि जब तेरह सौ अंठानवे में तैमूर जो था ये दिल्ली पर आक्रमण किया था, ठीक है, और नसरुद्दीन महमूद जो था उस समय तुगलक वंश का शासक था। तो तैमूर जो था उस समय दिल्ली पर आक्रमण करके जीत गया, ठीक है, और उस समय खिज्र खान जो था उसका प्रतिनिधि शासक नियुक्त किया गया। इस प्रकार सैयद वंश की नींव पड़ी और इस वंश ने दिल्ली सल्तनत में चौदह सौ चौदह से लेकर चौदह सौ इक्यावन तक शासन किया था। इस ध्यान इसे ध्यान में रखिएगा। जो तुगलक वंश तो शासक था ही, लेकिन जो ये वंश है ये दिल्ली सल्तनत में चौदह सौ लेकर चौदह सौ चौदह से लेकर चौदह सौ इक्यावन ईस्वी तक शासन किया था। इसे ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे जो सेवन प्रश्न है, यहाँ पे देखिए कह रहे हैं सेवन प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा फूल, कौन सा फूल एक भाग नहीं है, कौन सा फूल का एक भाग नहीं है, फूल का एक भाग नहीं है। तो ऑप्शन ए को हम लोग सही करते हैं पुष्पवृंत। पुष्पवृंत जो हो जाएगा ये पुष्प का एक भाग नहीं है, ठीक है। अब थोड़ा सा हम लोग इसके बारे में समझ लेते हैं। बहुत अच्छा सा ये प्रश्न है साइंस का। फूल जो होते हैं ये पौधे का महत्वपूर्ण भाग माने जाते हैं। जो पुष्पी पौधे होते हैं ये पुष्पी पौधे में जो फल होते हैं ये लैंगिक जनन में भाग लेते हैं, ये ध्यान में रखना होगा। पुष्पी पौधे के जो फल होते हैं ये लैंगिक जनन में भाग लेते हैं। फूलों की सहायता से फल और बीज बनते हैं। फूल के जो होते हैं चार भाग निम्नलिखित हैं। चार भाग कौन कौन सा है ध्यान में रखना होगा। यह प्रश्न आता है। बाह्य दलपुंज जिसमें हरी पत्तियां होती है, दलपुंज जिसमें रंगीन पत्तियां या पंखुड़ियां निकलती है, पुंकेसर जिसको पुमंग कहा जाता है, स्त्री केसर जिसको जयांग कहा जाता है। तो फूल के चार भाग होते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है भी प्रश्न है। आगे देखेंगे जो प्रश्न एट है, ध्यान से देखिए। जो प्रश्न एट है कि पृथ्वी की सतह पर, पृथ्वी की सतह पर कुल पानी का लगभग कितना प्रतिशत जो कह सकते हैं निकटतम पूर्णांक तक महासागरों से संचित है। तो पानी की सतह का, पानी का लगभग कितना प्रतिशत हिस्सा पूछा गया है सतह पर, तो 97 याद कीजिएगा, संतानवे प्रतिशत। कितना दोस्तों? तो संतानवे प्रतिशत जो पानी है ये महासागरों से संचित होता है। बिल्कुल सही बात है।
अब हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान से देख लेते हैं। पृथ्वी का जो इकहत्तर प्रतिशत हिस्सा है वह जल से ढका हुआ है। इसमें महासागरों का सबसे ज़्यादा योगदान देखने को मिलता है। पृथ्वी का कुल जल का भंडार करेंगे तो यह संतानवे प्रतिशत जल महासागरों में विद्यमान है। ये जो जल है ये अपेक्षाकृत लवणीय होते हैं। महासागरों में कुल जल की मात्रा का एक वन पॉइंट पचास अरब क्यूसिक किलोमीटर है। वन वन पॉइंट पचास अरब, देख सकते हैं वन पॉइंट पचास अरब क्यूबिक किलोमीटर है और इसकी गहराई बात करेंगे तो तीन हजार सात सौ मीटर है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट आते हैं प्रश्न, यहाँ पे जो देखेंगे नाइन प्रश्न है। इस प्रश्न को हम आप लोग को कराए थे, जो ये प्रश्न आ भी चुका है। निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य रूप से यूनेस्को द्वारा मान्यता प्राप्त है? इसमें से नृत्य दिया गया है, देख सकते हैं गिद्दा, कालबेलिया, डालखाई और भागड़ा। तो कालबेलिया हम लोग सही करेंगे क्योंकि ये राजस्थान की एक जनजाति है, वहाँ का नृत्य होता है। इसमें स्त्री और पुरुष दोनों लोग भाग लेते हैं। तो कालबेलिया हम लोग यहाँ पे सही करते हैं। अब थोड़ा सा कालबेलिया जो नृत्य है इसको थोड़ा सा ध्यान से देख लेते हैं। जो कालबेलिया नृत्य है ये कालबेलिया समुदाय के पारंपरिक जो पारंपरिक जीवन शैली है इनके लिए अभिव्यक्ति के रूप में जाना जाता है। इसी के नाम पर एक राजस्थानी जनजाति से संबंधित है। इसी ये जो नाम है कालबेलिया, ये राजस्थानी जनजाति से भी रिलेटेड है। 2021 में यूनेस्को के द्वारा जो है इसको अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में शामिल किया गया। किसको? कालबेलिया नृत्य को। कब शामिल किया गया? तो 2021 में शामिल किया गया। ध्यान में रखना होगा यूनेस्को के द्वारा। समझ में आ गया। जो कालबेलिया नृत्य है यह एक अनूठा पहलू पहलू यह है इसका कि इसमें केवल महिलाओं द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। ये जो कालबेलिया नृत्य है यह केवल महिलाओं के द्वारा ही प्रस्तुत किया जाता है। इसमें जो पुरुष होते हैं वाद्य यंत्र बजाते हैं और संगीत प्रदान करते हैं। तो समझ में आ गया कालबेलिया नृत्य के बारे में। आगे चलते हैं प्रश्न देखिएगा, जो टेन प्रश्न है ये भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरणीय उत्सव घरों, व्यावसायिक प्रतिष्ठानों और अन्य विभिन्न स्थलों आदि की सभी लाइटों को एक घंटे तक बंद करके मनाया जाता है? कौन सा वह पर जो देखेंगे पर्यावरणीय उत्सव है, तो देखेंगे सी ऑप्शन सही करेंगे, अर्थ आवर। यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है, अर्थ आवर। अब हम लोग अर्थ आवर के बारे में समझेंगे इस प्रश्न के अनुसार क्या ये अर्थ पावर होता है। अर्थ आप अर्थ जो our world wild life World wild life fund for nature, ये जो है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की पूर्ण रूप है, world wild life fund for nature की वार्षिक पहल है। किसका वार्षिक पहल है? अर्थ पावर, अर्थ आवर, ये डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की वार्षिक पहल है। 2007 में इसको शुरू किया गया था और प्रतिवर्ष मार्च माह में अंतिम शनिवार को ये आयोजित किया जाता है। प्रतिवर्ष जो है मार्च के महीने में और अंतिम जो शनिवार होता है ये आयोजित किया जाता है। ठीक है, इसमें बात करेंगे 100 अधिक देशों के लोग उनके स्थानीय समय के अनुसार रात को साढ़े आठ बजे से लेकर साढ़े नौ बजे तक लाइट बंद करने के लिए प्रोत्साहित करता है। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा आप लोग। 180 से अधिक देश इसमें अपन जो है अपना पार्टिसिपेंट करता है और रात्रि को साढ़े आठ बजे से लेकर साढ़े नौ बजे तक लाइट को बंद किया जाता है। ठीक है, इसके बाद देखेंगे यहाँ पे जो पर्यावरण संरक्षण के लिए इस प्रति प्रतीकात्मक आह्वान में ऊर्जा बचाने हेतु गैर आवश्यक प्रकाश के उपयोग को कम करना होता है। अगर इसकी 2022 की थीम की बात करेंगे तो सेव our future, मतलब बिजली की खपत को कम करना, बचाना। समझ में आ गया। अगला प्रश्न देखेंगे, ग्यारह प्रश्न है। ग्यारह जो प्रश्न है कि विशेष रूप से उमस भरी गर्मी के दौरान शरीर से निकलने वाली दुर्गंध पसीने पर किस क्रिया के कारण होती है? पसीने पर जो दुर्गंध आता है, मतलब माफ कीजिएगा, शरीर पर जो दुर्गंध आता है, पसीना बहुत ज़्यादा होता है, ये किसके कारण? तो जीवाणुओं के कारण। किसके कारण? जीवाणुओं के कारण। ऑप्शन बी यहाँ पे सही होगा। ठीक है, और थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं क्या होता है ये। गर्मी के मौसम में शरीर से निकलने वाली जो दुर्गंध, थोड़ा सा रुक जाइए, गर्मी के मौसम में शरीर से निकलने वाली जो दुर्गंध है ये पसीने है, ये जीवाणुओं की क्रिया के कारण होती है। पसीनों की जो ग्रंथियां होती है, त्वचा की छोटी ट्यूबलर संरचनाएं होती है जो पसीनों का क्या करती है, उत्पादन करती है। और पसीनों की ग्रंथियों का सबसे ज़्यादा उपयोग होता है वह त्वचा की सतह पर पानी, सोडियम लवण और नाइट्रोजन युक्त जो इतने भी अपशिष्ट पदार्थ होते हैं, जैसे बात करेंगे यूरिया, इसको स्रावित करके तापमान को नियंत्रित करना होता है। समझ में आ गया। और जितने भी अपशिष्ट प्रकार के जो पदार्थ होते हैं उसको हटाने के लिए भी ये काम में आता है। तो ये आप लोग को समझ में आ गया। आगे चलते हैं, जो ट्वेल्व प्रश्न है। यहाँ पे जो ट्वेल्व प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस रोग को टीकाकरण द्वारा रोका जा नहीं जा सकता है? टीकाकरण के द्वारा इसमें से कौन सा ऐसा रोग है जिसको रोका नहीं जा सकता है? तो रेबीज को रोका जा सकता है, टाइफाइड, खासरा, लेकिन बेरी बेरी को नहीं रोका जा सकता है, लेकिन बेरी बेरी को नहीं रोका जा सकता है।
आइए बेरी बेरी समझ लेते हैं। बेरी बेरी जो है ये पोषक तत्वों की कमी से होने वाला रोग होता है। ये मुख्य रूप से शरीर की जो कोशिकाओं में विटामिन बी वन या थायमिन के निम्न स्तर के कारण होता है। कौन सा? बेरी बेरी रोग, ठीक है। थायमिन की जो खुराक से बेरी बेरी उपचार आसानी से जो है किया जा सकता है, ठीक। इसलिए रोग के टीकाकरण की आवश्यकता ये नहीं होती, मतलब इस रोग को टीकाकरण की कोई आवश्यकता नहीं होती है। अगर थायमिन की खुराक उस व्यक्ति को दिया जाएगा तो बेरी बेरी जो है अच्छी तरीका से ठीक है हो जाएगा, ठीक है। आगे जो बढ़ेंगे, जो प्रश्न थर्टीन है, तेरह प्रश्न है, देखिए विद्युत विभव को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो वो देखेंगे पोटेशियो पोटेशियोमीटर, गैल्वेनोमीटर, वोल्टमीटर। तो हम लोग यहाँ पे ए बी सी ऑप्शन को टिक करेंगे, लेकिन डी दिया गया है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे जो डी ऑप्शन में हम डाल देते हैं सभी यहाँ पे सही होगा, ऑल ऑफ these यहाँ पे सारे जो हो रहे हैं यहाँ पे सही हो रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान में रखना होगा विद्युत विभव जो है इसको मापने के लिए जो यंत्र है, उपकरण है, पोटेशियोमीटर और गैल्वेनोमीटर और वोल्टमीटर का भी उपयोग किया जाता है। अब हम लोग थोड़ा सा विद्युत विभव के बारे में समझ लेते हैं। तो यही चीज़ जो अभी आप लोग को बताएं वही चीज़ यहाँ पे बताया गया है। अब विद्युत विभव जो होता क्या है, तो किसी धनात्मक आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो किया गया कार्य W और आवेश के मान जो होते हैं इसके दोनों को जब हम अनुपात के रूप में डिवाइड करते हैं, अनुपात करते हैं, तो वही होता है विद्युत विभव। और विद्युत विभव अदिश राशि होता है, विद्युत विभव अदिश राशि है और इसका एसआई मात्रक वोल्ट होता है, इसका एसआई मात्रक वोल्ट होता है। क्लियर है, समझ में आ गया। अगला प्रश्न देखेंगे जो 14 है, चुंबकीय क्षेत्र डैश है, मतलब चुंबकीय क्षेत्र डैश है मतलब कह रहा है कि कौन सा मात्रक है, मात्रा वही चीज पूछा गया है। तो चुंबकीय जो क्षेत्र है ये सदिश राशि है, सदिश मात्रा है चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है। अब चुंबकीय क्षेत्र के बारे में आप लोग को समझाते हैं। ये तो सदिश राशि है चुंबकीय क्षेत्र, वे भौतिक राशियां जिस जिनमें परिणाम के साथ साथ दिशा भी रहती है और जो योग के निश्चित नियमों के अनुसार जोड़ी जाती है उसे सदिश राशि कहा जाता है, ठीक है। जैसे विस्थापन हो जाएगा और त्वरण हो जाएगा, सदिश राशि के बारे में पता चल गया। आगे बढ़ेंगे, जो फिफ्टीन प्रश्न है, देखिए यहाँ पे प्रिज्म से गुजरने पर सबसे अधिक अपरिवर्तित अपवर्तित जो होने वाला रंगहीन प्रकाश है वह कौन सा है? तो यहाँ पे देखेंगे जो रंगहीन प्रकाश जो वायलेट बैगनी बैगनी जो कलर है ये जो है सबसे ज्यादा अपवर्तित वाला प्रकाश है, ठीक है। अब थोड़ा सा हम लोग बैगनी के बारे में समझ लेते हैं। बैगनी रंग जो है ये प्रकाश प्रिज्म से गुजरने पर सर्वाधिक अपवर्तित होता है, रिफ्लेक्ट होता है, ठीक है। इसका कारण क्या है, तो बैगनी रंग की जो प्रकाश की तरंग दैर्ध्य होती है ये कम होती है, बैगनी रंग की जो प्रकाश की तरंग दैर्ध्य है ये कम होती है।
बैंगनी रंग की जो प्रकाश की आवृत्ति होती है सबसे अधिक होती है, तो इससे यहाँ से प्रश्न आ सकता है। बैंगनी रंग की प्रकाश की तरंग दैर्ध्य निम्नलिखित में से डैश होती है, तो कम होती है, ध्यान में रखिएगा। लेकिन आवृत्ति की जब भी बात कर देगा तो आप लोग कहिएगा अधिक होती है। क्यों होती है? जब क्योंकि इसकी गति जो होती है प्रिज्म में न्यूनतम होती है, इसकी गति जो है इसमें प्रिज्म में न्यूनतम होती है और प्रकाश की आवृत्ति सबसे अधिक होती है। तो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रकाश के प्रवेश करने पर इसके संचरण या मार्ग में जो भी विचलन उत्पन्न होता है वही प्रकाश का रिफ्लेक्शन कहा जाता है और अपवर्तन कहा जाता है। तो ये आप लोग को समझ में आ गया दोस्तों। तो आज आपके लिए इतने ही प्रश्न लिए थे। कैसा लगा आज की क्लास का प्रश्न आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है।